डिक्टेशन स्टार्ट होगा पांच शेकिंड बाद स्टार्ट भारत की दिगज तीरंदाज दिपीका कुमारी ने देश का नाम रोशन कर दिया है पेरिस में जारी तीरंदाजी वर्ड कप में इतिहास रचते हुए दिपीका ने एकल महीला रिकर्व टीम और मिस्रित यूगल मुकाबलों में स्वर्ण पदक जीता है खास यह है कि दिपीका ने रविवार को अपने पती अतानू दास के साथ मिलकर मिस्रित यूगल में स्वर्ण पर निसाना लगाया एसी उपलब्दी हासिल करने वाली अतानू और दिपीका की यह पहली जोड़ी है तीरंदाजी में दिपीका कुमारी के लिए यह सबसे खास मुकाम है उनके प्रदर्शन की जितनी सराहना की जाय कम होगी पेरिस में जारी तीरंदाजी वर्ड कप में उनसे एसे सानदार प्रदर्शन की उम्मीद किसी को नहीं होगी इस सानदार जीत के बाद ओलंपिक खेलो में भारत के लिए पदक की आसा बहुत बढ़ गई है भारत रत्न सचिन तेंदूकल ने अपनी दिपीका कुमारी की सानदार कामयाबी की भरपूर सराहना की है तो कोई आस्चरिय नहीं है सचिन ने बड़े उत्साह के साथ कहा है कि पेरिस में दीपीका ने जिस तरह का खेल दिखाया है उससे समझ आ गया है कि ओलंपिक खेलों की दोरान दुनिया को क्या देखने को मिलेगा वाकई दीपीका कुमारी इस सफलता और मान्यता की सही माइने में हकदार है रूस की एलेन को हराकर स्वर्ण पदक जीता है इतने भारे अंतर से जीत कोई तुक का नहीं है महीला रिकवर टीम स्पर्दा में दीपीका की अगुवाई वाले भारती दल ने मेक्सिको की टीम को पांच एक से हराकर स्वर्ण जीता और मिस्र युगल में अतान और दीपीका ने होलेंड की जोडी जेफ वान देन बर्ग और को हराकर स्वर्ण अपनी जोली में डाला तिरंदाजी की दुनिया में यह एक बड़ी घटना है जिसकी खूब चर्चा हो रही है दीपीका का नाम अंतर राष्टिय इस्तर पर पहले से कहीं ज्यादा चमक के साथ उबर कर आया है अपनी इस सानदार कामयाबी पर दीपीका ने उचत ही कहा कि मैं एसा प्रदर्शन करके बहुत खुस हूँ और इसे बरकरार रखना चाहती हूँ मैं इसमें और सुधार करना चाहती हूँ क्योंकि आगे आने वाले टूर्नामेंट्स मेरे लिए काफी महत्वपूर्ण हैं मैं जो सीख सकती हूँ उसे जारी रखने की पूरी कोशिस करूँगे दीपी का कुमारी की टिपने से भी जादा प्रेरक टिपने उनके प्रती पती तीरंदाज अतानु दासकी हैं जिन्होंने कहा है हम दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं मुझे लगता है कि इसी कारण हमारी साधी हुई है हम एक दूसरे को ने केवल प्रेरित करते हैं बलकि एक दूसरे का उच्चाह बडाते हैं और एक साथ जीतते हैं भारती खेलों में जोडियों की भूमी का महत्वपूर्ण रही है कई बार पदक तक का सफर खिलाडियों को अकेले ही पूरा करना पड़ता है लेकिन जब किसी मजबूत साथी का साथ मिलता है तो कामयाबी में चार चांद लग जाते हैं आज अगर अपने इस सानदार प्रदर्शन की बदवलत बीपी का दुनिया की नंबर वन तीरंदाज बन गई हैं तो इसमें अतानु दास की एहम भूमी का है इस जोडी को ओलंपिक पदक के लिए सम्मीलित रूप से कोशिस करनी चाहिए बीपी का से भारत की उम्मीदें बढ़ गई हैं उन्हें दिलो जान से अभ्यास में जुट जाना चाहिए पेरिस में उनके प्रदर्चन से लगता है कि यह समय उनके लिए अनुकूल चल रहा है अतह उन्हें अपनी ताजा कामयाबी से आगे बढ़ कर अगली प्रतिस्फर्दा पर फोकस करना चाहिए वित मंतरी निर्मला सीतारमन ने सोमवार को कुछ और राहत उपायों की घोचना की ये उपाय विभिन क्षेत्रों को महामारी के कारण मचो उतल फुतल से निपटने में मदद के इरादे से घोचित किये गए हैं सीतारमन ने इस अवसर का लाब उठाते हुए कई अन्य सरकारी पहल को भी रेखांकित किया देश के बड़े हिस्से में कोविड के मामले भी कम हो चुके हैं और इस वजह से राज्य सरकारों ने भी लोगों की आवागमन तथा अन्य गतिविधियों पर लगे प्रतिबंद सितिल किये हैं इसके परिणाम स्वरूप आर्थिक गतिविधियों में सुधार हुआ है लेकिन कारोबारियों के लिए एनिस्चितता बरकरार है यदि संक्रमन एक बार पुनह बढ़ा तो आर्थिक सुधार की प्रकिरिया बादित होगी इस संधर्ब में ताजा घोसनाय विभिन क्षत्रों और कारोबारों को रिन की उपलब्धता सुधारने पर केंद्रित हैं प्रमुक घोसनाओं की बात करें तो सरकार कोविड से प्रभावित क्षत्रों 1.1 लाख को रुपई की रिन गारंटी बढ़ाएगी स्वास्थे चेत्र में इसका इस्तेमाल आठ बड़े सहरों की बाहर स्वास्थे बुनियादी धांचा विकसित करने में किया जा सकता है समूचा केरल आजकल दहेज से जुड़ी हत्या आत्म हत्या और प्रताडना की खबरों से ओत प्रोत है जिधर देखो इसी बात की चर्चा है और सरकार से लेकर आम जन की बीच समझदारी का एसा ज्वार उठा है कि लगता है दहेज प्रता यहां से बहकर हिंद महासागर में समा जाएगी मीडिया ने इन मुद्दों को मजबूती से उठा रखा है सरकार पर दबाव बन रहा है और उस दबाव में वह निरने ले रही है सरकारी आदेशों को देखकर कोई भी व्यक्ति प्रसंसा कर उठेगा लेकिन एक प्रगति सील सरकार तब जागती है जब उत्पिडन की कई खबरें आ जाती है वह उस समय नहीं चेतती जब एक पती अपनी पत्नी को सांप से कटवा देता है या दुलहन उपर से नीचे तक सोने से लदकर मंडप में पहुचती है और राष्टी अपराद रिकोर्ड ब्यूरो महिलाओं के प्रती हिंसा में केरल को काफी उपर रखता है आम तोर पर देखा चाय तो केरल एक आदर्स राज्य प्रतीत होता है निकट इतिहास में हुई सामाजिक क्रांतियों आधारबूत सरंचनाओं और सिक्षा स्वास्थे आदी की दिशा में किये गए सरकारी प्रयोगों के मद्दे नजर जो केरल उभरता है वह वाकई किसी भी राज्य को इर्शा से भर देने में सक्सम है हाल में आई नीती आयोग की रिपोर्ट भी इस बात पर मुहर लगाती है फिर दहेज हत्या जैसे प्रतिगामी चीज यहां क्यों है समाप्त